35 वर्षिय यूबक संदिक्त प्रस्तितियों में लटकता हुआ पाया गया आखिरकार क्या मामला था क्यूं उसकी मृति हुई दैनिक स्टे समाचार में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अरुन शर्मा इस समें हम मौजूद है जिला अस्पताल अधूमपूर के शवग्रह के जी पहले अपना नाम बदावी के ना थोड़ा मेरा नाजी सम्राइज जी के मामला हुआ पला मामला सर अजल्द फिलाल कोई समने नी आया से लटकता पाया मौड़ा पेट गने अचा ति उस दा एम अधी आट कोला जादां दा साही आखिए कि पर इस आतमत यागती है टिक समारीय से उस्टें लाया देतागे कल लेक यह किरा अब औरकोसल निकले है शामी जन्द लास्ट गडी है सरस्ट साड़े अथवे आठे नबार सबस्सक्राइब सिर्वेरे करीब करीब उसी कोई पूना हुझ ऑनी रखी हो दसवेका ब्दा नीकल ड़ा कर आबारह कुंडी जाए जन्दावाद कर आले तो मदर दरना दो बच्चें देखकर आली है नोडी दर्योंडी में आई है कुंडी होले लेगा पें वोदे बादो बापस नहीं पुजिया सुवेरिया से पता लगदा अस दिखने है जाई जाई एक पेट करने बद्दागा तो नोडे उत पेट बगारा या कुसे करने लड़ाई चगड़ा है बिलकुल नहीं जनाब वह अपने तैड़ी लांदा शामी उने सुवेरिया तैड़ लाने हो ना शामी सिद्देकार अगर वह बाई दवे उसकोई माड़े पाद ले आई काल जो दुनिया पिंदी उस पीनी उन्दी थोड़ जो है 35 वर्ष है दो बच्चे हैं और ये मिस्टरी का काम करता था और जिस तरह से बता रहे हैं कि रात को एक फून उससे आता है और वह गर से बाहर चला जाता है और बड़ी बात यह है कि बाहर से कुंडी भी खुद लगा के जाता है कि आप धर जाओगे अपनी फैमली को आगे एक पेड़ के साथ संदिक्त परिस्तितियों में वो यूबक लटक रहा था अब इनका कहना है कि उसके पाउं जो है वो जमीन पे लग रहे थे अब ये हत्या का शक जदा रहे है अब मामला क्या है इसको दो खैर पूलीस जो है वो सुल जाएगी लेकिन ये हत्या का म दर्दनाक हावर ये है कि एक पैंतिस वर्श यूबक ने अपनी जान कवाई है दो बच्चे थे इसके और फिलहाल इनके ये चाचा जी है इन्होंने जानकारी दी है तो फिलहाल मुझे और मेरे कैमरमेन को दीजिए इजाज़त नमस्कार